तो आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो आज हम लोग जियोग्राफी, जो कि किरण बुक, किरण जो बुक है, उसके जो जियोग्राफी पार्ट का जो टाइप वन है वो हम डिस्कस करेंगे। इसके टोटल 61 क्वेश्चंस है। तो ये 61 क्वेश्चंस आज व्याख्या सहित हम लोग डिस्कस करेंगे। तो आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है कि क्षुद्र ग्रह यानी एस्ट्रॉयड होते हैं जो सूर्य के चारों ओर किन के बीच चक्कर लगाते हैं। तो जो एस्ट्रॉयड होते हैं वो सूर्य के चारों ओर किन के बीच चक्कर लगाते हैं? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा दो नंबर का ऑप्शन, मंगल और बृहस्पति के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। और क्षुद्र ग्रह क्या होते हैं? मंगल और बृहस्पति के बीच का जो क्षेत्र होता है, ये मंगल मंगल और बृहस्पति के बीच का जो क्षेत्र होता है, इसका, इसके बीच के क्षेत्र जो सैकड़ों किलोमीटर आकार के जो पिंड होते हैं छोटे छोटे, इनके कारण एस्टेरॉयड इनको कहा जाता है या क्षुद्र ग्रह इनको कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित ग्रहों में से किसको पृथ्वी की, पृथ्वी का जुड़वा कहा जाता है? तो इनमें से पृथ्वी का जुड़वा किसे कहा जाता है? तो उस पृथ्वी का जुड़वा कहा जाता है शुक्र ग्रह को कहा जाता है पृथ्वी का जुड़वा ग्रह या सांझ का तारा भी इसको कहा जाता है और पृथ्वी की बहन भी इसको कहा जाता है, पृथ्वी की बहन इसको कहा जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, आकार के संदर्भ में वरुण हमारे सौर मंडल में किस स्थान पर आता है? यानी आकार के आधार पर वरुण जो है कौन से स्थान पर आता है? तो वरुण आता है चौथे नंबर पर आता है वरुण। ठीक है, और ये पृथ्वी के आकार की तुलना में कितना गुना बड़ा है? तो सत्रह गुना बड़ा है पृथ्वी के आकार की तुलना में। पृथ्वी से कितना बड़ा गुना है? सत्रह गुना बड़ा है पृथ्वी के आकार में। और दूर से या सूर्य से दूरी के आधार पर देखिए तो यह आठवें नंबर का ग्रह आता है सूर्य से दूरी के आधार पर। अगला क्वेश्चन है, सूर्य की बाह्यतम परत को क्या कहते हैं? तो सूर्य की जो बाह्यतम परत होती है उसको कहा जाता है किरीट या कोरोना। सूर्य की जो बाह्यतम परत होती है इसको कहा जाता है क्या? किरीट या कोरोना कहा जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। और जो कोरोना है, जो किरीट है, वो किस समय दिखाई देता है? किस समय दिखाई देती है? तो ये सूर्य ग्रहण के समय दिखाई देती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, बृहस्पति का द्रव्यमान है लगभग, यानी बृहस्पति का जो द्रव्यमान है वो किसके बराबर है? तो बृहस्पति का द्रव्यमान जो है सूर्य के द्रव्यमान का एक हजारवां भाग है, यानी सूर्य के द्रव्यमान का हजारवां भाग कौन सा है? बृहस्पति का जो द्रव्यमान है वो किसके बराबर है? सूर्य के द्रव्यमान का एक हजारवां भाग है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, सूर्य के सबसे निकट का ग्रह कौन सा है? तो सूर्य के सबसे निकट जो ग्रह है वह कौन सा हो जाएगा? बुध ग्रह जो है सबसे पहले नंबर पर आता है बुध ग्रह। और बुध के बाद कौन आता है? शुक्र आता है। और शुक्र के बाद कौन आता है? तो शुक्र के बाद कौन आएगा? बुध। बुध के बाद शुक्र, और शुक्र के बाद आती है, शुक्र के बाद पृथ्वी आते हैं, और पृथ्वी के बाद आता है मंगल ग्रह, और मंगल के बाद आता है बृहस्पति, मंगल के बाद बृहस्पति और फिर अरु शनि, और शनि के बाद कौन आता है? अरुण आता है, और अरुण के बाद वरुण आता है। तो ऐसे आठ ग्रह आते हैं सूर्य के बाद। और सूर्य के सबसे निकट का ग्रह कौन सा हो जाएगा? बुध, और सबसे दूर का हो जाएगा वरुण ग्रह। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सुपरनोवा क्या है? यानी सुपरनोवा जो है वो क्या चीज़ होता है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, सुपरनोवा होते हैं विस्फोटी तारे को क्या बोला जाता है? सुपरनोवा बोला जाता है। ठीक है, इसके इसके कारण से क्या होता है, एक तारे के अंदर बहुत तेज विस्फोट होता है, इसे इस कारण सुपरनोवा बोला जाता है। अगला क्वेश्चन है, ब्लू प्लेनेट किसे कहा जाता है? तो ब्लू प्लेनेट है वो कहा जाता है पृथ्वी को। जल या वायुमंडल की उपस्थिति के कारण इसको ब्लू प्लेनेट कहा जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, सूर्य से पृथ्वी को प्राप्त उष्मा को क्या कहते हैं? तो सूर्य से जो उष्मा प्राप्त होती है पृथ्वी को, उसको क्या कहते हैं? आपतन उष्मा कहा जाता है। आपतन उष्मा कहा जाता है किसको? जो सूर्य से पृथ्वी को प्राप्त होती है उसको क्या कहते हैं? आपतन उष्मा कहा जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, कौन से ग्रहों के चारों ओर घूमने वाले उपग्रह नहीं है? यानी कौन से ग्रहों के चारों ओर घूमने वाले उपग्रह नहीं है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बुध और शुक्र है, इनके ग्रह नहीं होते हैं, यानी उपग्रह इनके नहीं है। तो बुध और शुक्र के जो है उपग्रह नहीं होते हैं। ठीक है, बुध जो है सबसे छोटा ग्रह है और इसका गुण क्या है? चुंबकीय क्षेत्र होने, चुंबकीय क्षेत्र का होना, यानी इसके अंदर चुंबकीय क्षेत्र होता है। किसके अंदर? बुध के अंदर। और शुक्र ग्रह की विशेषता क्या होती है? शुक्र ग्रह जो है वो सबसे चमकीला ग्रह है और ये पृथ्वी से दिखाई देता है और अन्य ग्रहों की अपेक्षा ये विपरीत किससे कैसे घूमता है? दक्षिणावर्ती यानी एंटी क्लॉकवाइज घूमता है। कौन? शुक्र घूमता है एंटी क्लॉकवाइज। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला ग्यारह नंबर का क्वेश्चन है, किसके भीतर बृहस्पति का गैलीलियन उपग्रह नहीं है? यानी निम्न में से किसके कौन सा है ऑप्शन जिसके अंदर बृहस्पति का गैलीलियन उपग्रह नहीं है? तो इसका जो राइट आंसर होगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा डिमोस। जो डिमोस है, ज्ञात तिरसठ जो उपग्रह है बृहस्पति के, ये इसमें शामिल नहीं है। डिमोस और एक होता है फिबोस। तो ये सारे, ये दोनों किसके हैं? ये मंगल ग्रह के, मंगल ग्रह के उपग्रह होते हैं। मंगल ग्रह के उपग्रह हैं कौन से? डिमोस और फिबोस। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, सूर्य का प्रकाश हमारे पास लगभग कितने मिनट में, कितने समय में पहुंचता है? तो ये पहुंचता है आठ मिनट के अंदर पहुंच जाता है हमारे पास। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला तेरह नंबर का क्वेश्चन है, सूर्य ग्रहण उस समय होता है। सूर्य ग्रहण उस समय होता है जब, तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सूर्य ग्रहण की जो घटना होती है वो सूर्य और पृथ्वी के बीच जब चंद्रमा आ जाता है। तो यहाँ पर जो सूर्य है, और यहाँ पर पृथ्वी है। तो इन दोनों के बीच अगर चंद्रमा आ जाता है तो इस कारण से क्या हो जाता है, जो सूर्य ग्रहण है वो हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, जब चंद्रमा पूरी तरह से सूर्य को ढक लेता है तो उसे क्या कहा जाता है? यानी चंद्रमा जो है पूरी तरह से सूर्य को ढक लेता है तो उस जो घटना है उसको क्या कहते हैं? परछाया या अम्बरा कहा जाता है। उम्रा बोलते हैं इसको, अम्बरा बोलते हैं, अम्बरा, ठीक है, अम्बरा बोला जाता है। जब चंद्रमा पूरी तरह से सूर्य को ढक लेता है तो इसे बोलते हैं परछाया बोला जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है पंद्रह नंबर का, ग्रहण के दौरान पड़ने वाली छाया का सबसे काला भाग क्या कहलाता है? यानी ग्रहण के दौरान जो सबसे जो काली छाया पड़ती है, जो सबसे पड़ने वाली जो छाया का सबसे काला भाग होता है उसको क्या कहा जाता है? तो इसको कहा जाता है परछाया या अम्बरा कहा जाता है, अम्बरा, ठीक है, अम्बरा कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है सोलह नंबर क्वेश्चन है, सूर्य के चारों ओर घूमने वाले ग्रहों की कुल संख्या कितनी है? तो आठ ग्रह हो जाते हैं, ठीक है। और अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, सूर्य आतप का पृथ्वी पर असमान वितरण मुख्यतः किसके कारण होता है? तो आतप उष्मा सूर्य से पृथ्वी को मिलती है। सूर्य आतप का पृथ्वी पर असमान का वितरण का मुख्यतः कारण क्या होता है? तो पृथ्वी की जो गोलाकार आकृति है ये इसका मुख्य कारण होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, किस दिन पृथ्वी सूर्य के सबसे निकट होती है? तो किस दिन पृथ्वी जो है सूर्य के सबसे निकट होती है? तो तीन जनवरी को होती है, सबसे निकट होती है पृथ्वी, और चार जुलाई को सबसे दूर होती है, ठीक है। चार जुलाई को सबसे दूरी पर होती है कौन? पृथ्वी सूर्य से, ठीक है। तो तीन जनवरी को सर्दियाँ पड़ती है, तो इससे हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सूर्य के सबसे निकट होती है तो हमें धूप चाहिए होती है, तो धूप चाहिए होती है तो तीन जनवरी को धूप हमें चाहिए होती है, तो धूप के लिए सूर्य हमारे निकट आ जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, किस वैज्ञानिक ने यह सिद्ध किया कि सूर्य के चारों ओर प्रत्येक नक्षत्र का मार्ग दीर्घवृत्ताकार है? तो ये किसने सिद्ध किया था कि पृथ्वी का जो मार्ग है सूर्य के चारों ओर वो नक्षत्र का मार्ग जो है दीर्घवृत्ताकार है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा केपलर ने यह सिद्धांत दिया था। केपलर का जो प्रथम नियम है कक्षों के नियम के अनुसार जो क्या है उसने बताया था कि सूर्य के केंद्र बिंदु में रहने वाले प्रत्येक बिंदु, प्रत्येक ग्रह वो दीर्घवृत्तीय कक्षा में सूर्य की परिक्रमा करता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, 1948 में विकसित बिग बैंग थ्योरी जो है इनमें से कौन सा एक वैकल्पिक सिद्धांत है जो ये बताता है कि ब्रह्मांड परिवर्तित नहीं होता है भले ही इसमें समय के साथ विस्तार होता है। यानी ये किसने 1948 में विकसित जो बैंग, बिग बैंग थ्योरी थी इसमें बताया था कि ब्रह्मांड परिवर्तित नहीं होता है भले इसमें समय के साथ विस्तार होता रहे। तो ये बताया था स्टेट स्टेडी स्टेट यूनिवर्स ने बताया था, स्टेडी स्टेट यूनिवर्स ने बताया था। बिग बैंग थ्योरी कब हुई थी? 1948 के अंदर, ठीक है। अगला है, विषुवत तब होता है जब सूर्य ऊर्ध्वाधर डैश के ऊपर होता है। तो जो विषुव होता है वो कब होता है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा भूमध्य रेखा के ऊपर जब होता है तो विषुव होता है। जब सूर्य ऊर्ध्वाधर किसके ऊपर होता है? भूमध्य रेखा के ऊपर होता है। और ये घटना कब होती है? 21 मार्च और 23 सितंबर के आसपास। एक तो 21 मार्च 21 मार्च और 23 सितंबर को ये घटना होती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। इक्विनॉक्स होता है तो इक्विनॉक्स जो है वो कब होता है? यानी विषुव, अभी बताया तो विषुव को बोलते हैं इक्विनॉक्स इंग्लिश के अंदर, और ये घटना कब होती है? 21 मार्च और 23 सितंबर के आसपास होती है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा दिन और रात दोनों बराबर होते हैं, क्योंकि सूर्य क्या होता है, भूमध्य रेखा के ऊपर आ जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी जिस समय सूर्य से सबसे अधिक दूरी पर होता है उस समय उसकी स्थिति क्या होती है? यानी पृथ्वी जिस समय सूर्य से सबसे अधिक दूरी पर होती है उस समय उसकी स्थिति क्या होती है? तो इसका जो राइट आंसर होगा एफिलियन, इसको बोला जाता है एफेलियन। ठीक है, जून अयनांत यानी जून के दो सप्ताह के बाद जब उत्तरी गोलार्ध में गर्मी होती है तो पृथ्वी के अपसौर बिंदु पर सूर्य से बहुत दूर होता है, जिसके विपरीत दिसंबर के दूसरे सप्ताह के अंदर जब उत्तरी गोलार्ध में सर्दी होती है तो पृथ्वी उपसौर बिंदु के उपसौर बिंदु पर सूर्य के निकट होती है। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा अफेलियन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, तारामंडल सप्तऋषि को पश्चिम निवासी किस नाम से जाना जाते हैं? यानी तारामंडल सप्तऋषि है, इसको पश्चिम निवासी है वो किस नाम से जानते हैं सप्तऋषि को? तो इसका जो ऑप्शंस देख लेते हैं। ऑप्शंस के अंदर लिखा है seven monk, Alpha Centauri, Big Dipper और स्मॉल बियर। तो इसको कहा जाता है क्या? बिग डियर, बिग डिपर कहा जाता है। कहाँ पर? पश्चिमी देशों के अंदर, वेस्ट जो कंट्रीज है इसके अंदर इसको बिग, बिग डिपर या बिग डियर कहा जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा बोना ग्रह है? तो इसके ऑप्शन है नेपच्यून, टाइटन, एरिस और हाइड्रा। तो इनमें से कौन सा जो एक है वो बोना ग्रह है, बोनो बोना ग्रह है, तो इसका आंसर हो जाएगा एरिस जो है एक बोना ग्रह है। ठीक है, एरिस जो है सौरमंडल का सर्वाधिक भार, सर्वाधिक भारी और दूसरा सबसे बड़ा बोना ग्रह है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, सूर्य भूमध्य रेखा पर जो है सूर्य भूमध्य रेखा पर ऊर्ध्वाधर कब चमकता है? तो सूर्य जो भूमध्य रेखा पर ऊर्ध्वाधर चमकता है वो कब चमकता है? वर्ष में दो बार चमकता है। तो अभी मैंने आपको बताया था कब कब चमकता है, तो 21 मार्च और 23 सितंबर को दो बार ये सूर्य ऊर्ध्वाधर रेखा पर ऊर्ध्वाधर चमकता है भूमध्य रेखा के ऊपर। अगला क्वेश्चन है, यदि कोई सितारा सूर्य से बड़ा है किंतु उससे दोगुना बड़ा नहीं है, यानी कोई सितारा सूर्य से तो बड़ा है किंतु उससे दोगुना बड़ा नहीं है, तो वह एक किसमें परिवर्तित हो जाता है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? पल्सर के अंदर ये परिवर्तित हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, तारों तथा आकाश गंगाओं के द्रव्यमानों को किसके संबंध में व्यक्त किया जाता है? यानी तारों तथा आकाश गंगाओं का जो द्रव्यमान है वो किसके संबंध में व्यक्त किया जाता है? तो ये किया जाता है सूर्य के द्रव्यमान के संबंध में। यानी किसी का अगर द्रव्यमान बताना है तो हम सूर्य को सापेक्ष में लेकर उसका द्रव्यमान ज्ञात करेंगे।
अगला क्वेश्चन है, उर्सा मेजर अथवा बिग बियर एक प्रकार का क्या है? यानी उर्सा मेजर अथवा बिग बियर किसे कहा जाता है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, इसको कहा जाता है नक्षत्र मंडल या सप्तऋषि इसको कहा जाता है, सप्तऋषि कहा जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, पृथ्वी से बढ़ती दूरी के अनुसार यहाँ का निम्नलिखित में से कौन सा क्रम सही है? तो इनमें से बताना है कौन सा क्रम सही है। तो बढ़ती दूरी के अनुसार बताना है। तो पहले नंबर पर आएगा शुक्र, फिर मंगल, फिर बुध और फिर बृहस्पति। तो ये इसका सही आंसर हो जाएगा दो नंबर ऑप्शन। अगला क्वेश्चन देखते हैं इकतीस नंबर का, वर्ष की दीर्घतम अवधि निम्न में से किस ग्रह पर होती है? यानी वर्ष की जो दीर्घतम अवधि है वो निम्न में से किस ग्रह पर होती है? तो इसका जो राइट आंसर होगा नेपच्यून के अंदर, नेपच्यून जो ग्रह है यहाँ पर वर्ष की जो दीर्घतम जो यानी सबसे लंबी अवधि जो है वर्ष की होती है, क्योंकि यह सूर्य से सबसे दूर दूर दूरी पर स्थित है, इस कारण से इसकी जो है क्या क्या बोलते हैं, दीर्घतम अवधि होती है वर्ष की। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक ग्रह की अपने कक्ष में सूर्य से न्यूनतम दूरी को क्या कहा जाता है? तो सबसे न्यूनतम दूरी है उसको बोला जाता है, उसको क्या बोला जाता है, उपसौर। उपसौर बोलते हैं, सबसे न्यूनतम दूरी को बोला जाता है, न्यूनतम दूरी बोला जाता है, पेरीहीलियन इसको बोला जाता है, पेरीहीलियन इसको बोला जाता है। और अपसौर सबसे अधिक दूरी को बोला जाता है। ठीक है, न्यूनतम दूरी उपसौर और अधिकतम दूरी अपसौर। ठीक है, अब क्वेश्चन का आंसर देखते हैं। इसका आंसर हो जाएगा उपसौर, यानी सबसे न्यूनतम दूरी को बोला जाता है उपसौर और सबसे अधिक अधिकतम को बोला जाता है, क्या बोला जाता है, अधिकतम को बोला जाता है अपसौर। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, चंद्र ग्रहण के समय निम्न में से कौन मध्य में रहता है? तो सूर्य ग्रहण के समय पृथ्वी बीच में आ जाती है। ठीक है, सॉरी, सूर्य ग्रहण के बीच समय चंद्रमा है जो बीच में आ जाता है, और चंद्र ग्रहण के समय कौन बीच में आ जाता है, पृथ्वी बीच में आ जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पृथ्वी। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, निम्न से कौन सा ग्रह सूर्य से सबसे दूर है स्थित है? तो सबसे दूर जो स्थित ग्रह है वो है वरुण या नेपच्यून जो होता है, ये सबसे दूर ग्रह होता है और इसकी दूरी कितनी है, चार हज़ार चार सौ पचानवे मिलियन किलोमीटर। ठीक है, मिलियन किलोमीटर है, चार हज़ार चार सौ पचानवे मिलियन किलोमीटर इसकी दूरी है। ठीक है, और ये व्यास की दृष्टि से सौरमंडल का चौथा सबसे बड़ा ग्रह है और तीसरा सबसे भारी है और सबसे घना ग्रह है, यानी सबसे डेंस जो ग्रह है वो कौन सा, वरुण ग्रह है। अगला क्वेश्चन है, सूर्य एक प्रकार का क्या है? तो सूर्य एक प्रकार का तारा होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से कौन पृथ्वी के आकार की तुलना में छोटे ग्रह हैं? यानी सब पृथ्वी के आकार की तुलना में छोटे ग्रह कौन कौन से हैं? तो सबसे जो बुध है वो पृथ्वी के आकार से छोटा है, शुक्र है वो भी छोटा है, और कौन हो जाएगा, इसका जो राइट आंसर होगा शुक्र और मंगल। शुक्र और मंगल इसका राइट आंसर हो जाएगा, पृथ्वी के आकार की तुलना में छोटे ग्रह हैं।
अगला है, ओरियन तारामंडल का सबसे चमकीला तारा निम्न से कौन सा है? यानी ओरियन जो तारामंडल है इसका सबसे चमकीला तारा कौन सा हो जाएगा? रिगेल इसका सबसे चमकीला तारा, रिगेल जो है ये इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कौन सा तारा सूर्य के सबसे नज़दीक है? तो सबसे नज़दीक जो तारा है वो है प्रोक्सिमा सेंचुरी। प्रोक्सिमा जो सेंचुरी है वो सबसे नज़दीक तारा है। ये एक लाल बोना और कम द्रव्यमान वाला तारा होता है जो सेंट्रस, सेंटूरस के नक्षत्र में सूर्य से लगभग 4.25 प्रकाश वर्ष दूर है, प्रकाश वर्ष दूरी पर स्थित है। और प्रोक्सिमा जो सेंचुरी है पृथ्वी से निकटता के कारण इसके कोणीय व्यास को सीधे मापा जा सकता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, ब्लड मून शब्द का उपयोग किसके लिए किया जाता है? तो ब्लड मून है ये कब होता है? सुपर मून या सुपर मून या ब्लड मून इसको बोला जाता है। और ये कब होता है? जब चंद्रमा और धरती के बीच की दूरी सबसे कम होती है, यानी जो चंद्रमा होता है वो सबसे बड़ा दिखाई हमें देता है उस दिन, तो इसे बोला ये होता है किस दिन होता है? चंद्र ग्रहण के दिन भी होता है। ठीक है, और इसको ब्लड मून भी कहा जाता है। अगला है, ओरियन तारामंडल को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो जो ओरियन तारामंडल है इसको अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो इसको अन्य नाम से जाना जाता है, हंटर के नाम से जाना जाता है। ठीक है, इसको हंटर के नाम से जा, क्यों जाना जाता है? क्योंकि इसका ये नाम जो है ग्रीक जो पुरानी कथाएं थी उसमें एक शिकारी जो ओरियन नाम का एक शिकारी था उसके नाम पर इसका नाम हंटर रखा गया है। हंटर का मतलब होता है शिकारी, तो ये जो ओरियन नाम का एक शिकारी था उसके नाम पर इसको रखा गया है ओरियन तारामंडल का नाम। अगला क्वेश्चन देखते हैं 41, सबसे जो बड़ा तारामंडल है वो किसे कहा जाता है? यानी सबसे बड़ा जो तारामंडल है वो किसे कहा जाता है? हाइड्रा को कहा जाता है। हाइड्रा को सबसे बड़ा तारामंडल कहा जाता है क्योंकि ये अट्ठासी जो आधुनिक जो नक्षत्र है वो सबसे उनमें सबसे बड़ा है, यानी अट्ठासी जो आधुनिक नक्षत्र है उनमें सबसे बड़ा है। ठीक है, और इसका नाम जो है पुरानी कथाओं में किसके ऊपर रखा गया है? समुद्री नाम का, समुद्री जो एक सर्प था हरकुलिस नाम का, उसके नाम पर इसका नाम रखा गया है, जो क्या नाम है? हाइड्रा नाम है। ठीक है, समुद्री क्या था? सर्प था या सांप था, उसके नाम पर हाइड्रा नाम इसका रखा, रखा गया है। ठीक है, सूर्य का व्यास पृथ्वी के व्यास से कितने गुणा अधिक है? यानी सूर्य का जो व्यास है वो पृथ्वी के व्यास का कितना गुणा अधिक है? 109 गुणा अधिक हो जाएगा सूर्य का व्यास पृथ्वी के व्यास से। ठीक है, 109 गुणा अधिक होता है। अगला क्वेश्चन है, सौर मंडल का सबसे गर्म ग्रह कौन सा है? अभी बताना है कि सौर का, सौर मंडल का जो सबसे गर्म ग्रह है वो कौन सा हो जाएगा? शुक्र ग्रह जो है सौर मंडल का सबसे जो गर्म ग्रह है। और सबसे अधिक तापांतर वाला जो ग्रह है वो कौन सा हो जाएगा? तापांतर वाला ग्रह हो जाएगा बुध जो ग्रह है वो सबसे अधिक तापांतर वाला ग्रह हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, नीचे दिए गए ग्रहों में से सौर मंडल में कौन सा ग्रह सूर्य से सबसे दूर स्थित है? तो सबसे दूर स्थित है वरुण ग्रह। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, उर्सा मेजर नक्षत्र को भारत में किस नाम से जाना जाता है? उर्सा मेजर जो नक्षत्र है इसको भारत में किस नाम से जाना जाता है? तो भारत के अंदर इसको जाना जाता है सप्तऋषियों, सप्तऋषि के नाम से इसको जाना जाता, जाना जाता है। अगला है, अलास्का और उत्तरी कनाडा जैसे ध्रुवीय क्षेत्रों में जब आकाश में चमकीले रंग प्रदर्शित होते हैं, ठीक है, आकाश में जब कहाँ पर उत्तरी कनाडा और अलास्का के अंदर चमकीले रंग प्रदर्शित होते हैं तो उस भौतिक परिघटना को क्या कहा जाता है? तो इस घटना को क्या कहा जाता है? सुमेरु ज्योति या का क्या कहा जाता है? ओरोरो बोरियोलिस। ओरोरो बोरियोलिस इसको कहा जाता है। जब यहाँ पर क्या होते हैं, एक जो चमकीला रंग है रात को दिखाई देता है ध्रुवीय क्षेत्रों के अंदर, उसे बोलते हैं ओरोरा बोरियोलिस। अगला क्वेश्चन है, यूरोपा किस का एक प्राकृतिक उपग्रह है? तो जो यूरोपा है वो किसका एक प्राकृतिक उपग्रह है? तो इसका राइट आंसर होगा बृहस्पति का जो है एक प्राकृतिक उपग्रह है यूरोपा। अगला क्वेश्चन है, एक तारे के जीवन चक्र में निहारिका चरण निम्न में से किस एक को संदर्भित करता है? यानी निहारिका चरण है वो किसको संदर्भित करता है? तो ये करता है धूल और हाइड्रोजन का एक बादल होता है, धूल और हाइड्रोजन का एक बादल होता है, इसे क्या बोलते हैं? निहारिका चरण बोलते हैं। धूल और हाइड्रोजन का एक बादल होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, कौन सा ग्रह गैसीय ग्रह नहीं है? यानी जोवियन ग्रह, जो जोवियन ग्रह उनके अंदर नहीं आता है, यानी गैसीय ग्रह के अंदर कौन नहीं आता है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मंगल ग्रह जो है गैसीय ग्रह के अंदर नहीं आता है। बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण जो है गैसीय ग्रह के अंदर आते हैं। अगला क्वेश्चन है, रात्रि आकाश में चमकने वाले पिंडों को किस नाम से जाना जाता है? तो रात्रि आकाश के अंदर जो पिंड जो चमकते हैं उनको कहा जाता है खगोलीय पिंड कहा जाता है। और खगोलीय पिंड के अंदर जैसे तारा, ग्रह, प्राकृतिक उपग्रह, क्षुद्र ग्रह या धूमकेतु या चंद्रमा या सूर्य आता है। और सूर्य क्या है? एक खुद तारा है। और इसके अंदर जो तारामंडल आते हैं वो कौन कौन से हैं? ओरियन होता है, ओरियन द हंटर बोलते हैं इसको, ओरियन है। और लियो द लोयन है, लियो द लोयन है, ठीक है, लियो द लोयन है एक, इसका नाम होता है द बुल नाम का एक जो है तारामंडल होता है। तो ऐसे कई प्रकार के इसके अंदर क्या होते हैं, पिंड होते हैं, और पिंडों को, पिंडों के समूह को तारामंडल कहते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, दीप्तिकार लूसीफर का एक अन्य नाम है, यानी लूसीफेर किसका एक अन्य नाम है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा शुक्र ग्रह को क्या कहते हैं? लूसीफर कहा जाता है। लूसीफर कहा जाता है किसको? शुक्र ग्रह को, और सूर्य का दूसरा ग्रह है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, ग्रहों के वैज्ञानिक, ग्रहों के वैज्ञानिक चंद्रमा के चारों ओर विद्यमान पहले गैसीय आवरण को क्या कहते हैं? यानी ग्रहों के जो वैज्ञानिक जो चंद्रमा है, यानी ग्रहों के उपग्रह होते हैं, तो उनके पहले जो उनके, उनके अंदर जो विद्यमान जो पतला गैसीय आवरण होता है इसको क्या कहा जाता है? तो इसका कहा जाता है चंद्रमा का बहिर्मंडल कहा जाता है।
चंद्रमा का बहिर्मंडल या लूनर एक्सोस्फीयर कहा जाता है, लूनर एक्सोस्फीयर, ठीक है, एक्सोस्फीयर कहा जाता है, लूनर एक्सोस्फीयर कहा जाता है चंद्रमा का बहिर्मंडल। अगला क्वेश्चन है 53 नंबर का क्वेश्चन है, सौर मंडल में ग्रहों के क्रम में मंगल और शनि के बीच कौन सा ग्रह आता है? यानी सौर मंडल में ग्रहों के क्रम में मंगल और शनि के बीच कौन सा ग्रह आता है? तो मंगल और शनि के बीच आ जाएगा बृहस्पति, बृहस्पति आता है मंगल और शन, मंगल और शनि के बीच में, ठीक है। और मंगल से पहले कौन आता है? पृथ्वी आती है। अगला क्वेश्चन है, सौर मंडल में ग्रहों के अनुक्रम में बुध और पृथ्वी के बीच कौन सा ग्रह आता है? तो बुध और पृथ्वी के बीच आता है शुक्र ग्रह जो आता है उसे वो आता है, और इसे क्या कहते हैं? लूसीफेर इसको बोला जाता है, लूसीफेर इसको, सॉरी लूसीफेर इसको बोला जाता है, लूसीफेर बोला जाता है। अगला क्वेश्चन है, चंद्रमा की त्रिज्या कितनी है? तो जो चंद्रमा है इसकी त्रिज्या कितनी है? तो चंद्रमा की जो त्रिज्या है एक पॉइंट चौहत्तर इंटू एक पॉइंट चौहत्तर इंटू टेन की पावर सिक्स मीटर है, ठीक है, टेन की पावर सिक्स मीटर है। तो ये इसका राइट आंसर होगा चार नंबर का ऑप्शन जो है one point seven four into ten की पावर सिक्स मीटर। अगला क्वेश्चन है, वर्ष के किस दिन पृथ्वी से सबसे, वर्ष के किस दिन सूर्य जो है पृथ्वी से सबसे दूर स्थित होता है और ऐसी स्थिति में इसे अपहेलियन कहा जाता है? तो सबसे ज़्यादा दूर मैंने आपको बताया था चार जुलाई को होता है और तीन जनवरी को सबसे पास होता है, उसे बोला जाता है, क्या बोला जाता है? पेरीहीलियन, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 57 नंबर का क्वेश्चन है, बादल रहित दिन में एक खुले मैदान में खड़े होने पर किस समय आपकी परछाई सबसे छोटी बनेगी? तो सबसे छोटी जो परछाई बनने के लिए जो टाइम, जो समय होगा या टाइम होगा वो कब का होगा? बारह बजे का टाइम होगा, क्योंकि इस समय जो सूर्य है अपने सिर के ऊपर होगा, इससे अपनी परछाई क्या होगी? सबसे छोटी बनेगी। अगला है, दो क्रमागत अमावस्याओं के बीच की अनुमानित अवधि कितने दिनों की होती है? तो दो जो क्रमागत अमावस्याएं आती हैं यानी एक महीने का दिन आता है, तो इनके बीच की अवधि कितने दिनों की होती है? तो इनकी जो अवधि होती है वो होती है उनतीस पॉइंट यानी साढ़े उनतीस दिनों की इनकी अवधि होती है। अगला क्वेश्चन है, सूर्य शुक्र ग्रह के कितने प्राकृतिक उपग्रह है, यानी शुक्र ग्रह है इसके कितने प्राकृतिक उपग्रह है? तो शुक्र ग्रह के कोई भी जो प्राकृतिक उपग्रह है वो नहीं है, बुध और शुक्र के कोई भी प्राकृतिक उपग्रह नहीं है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस ग्रह के चंद्रमाओं की संख्या सबसे अधिक है? तो सबसे ज़्यादा जो चंद्रमा है वो किसके हो जाएंगे? शनि के हो जाएंगे, शनि के हो जाएंगे। 2019 के अंदर जो है सबसे अधिक चंद्रमा वाले ग्रह के संदर्भ में बृहस्पति ग्रह को जो है इसने शनि ने पीछे छोड़ दिया था, ठीक है। शनि के अभी कितने हैं? बयासी जो उपग्रह है वो शनि के हैं और वर्तमान में जो है बृहस्पति के हैं उन्यासी, सेवेंटी नाइन जो है बृहस्पति के हैं, ये है बृहस्पति के, और शनि के जो है वो है एट्टी टू यानी बयासी है। और आज अगला क्वेश्चन है, आज का लास्ट क्वेश्चन, किस, किसे ग्रहीय गतियों के तीन नियमों की अवधारणा का श्रेय, श्रेय दिया जाता है? यानी ग्रह की गतियों के नियमों की अवधारणा का श्रेय दिया जाता है तो ये दिया जाता है केपलर को दिया जाता है। केपलर ने बताया था कि इनकी जो ग्रह की जो गतियाँ होती है वो दीर्घवृत्ताकार होती है और इन्होंने तीन जो नियम है वो प्रकाशित किए थे। कब से कब? सोलह सौ नौ से सोलह सौ नौ से सोलह सौ उन्नीस के मध्य इन्होंने तीन जो नियम है वो दिए थे। और प्रत्येक जो ग्रह होता है वो सूर्य के पर जो चारों ओर है वो एलिप्टिकल, एलिप्टिकल बोलते हैं दीर्घवृत्ताकार। एलिप्टिकल का मतलब होता है दीर्घवृत्ताकार जो पथ पर गति करता है तथा सूर्य उस जो दीर्घवृत्त है उसके किसी एक फोकस पर होता है, यानी जो सूर्य है वो एक फोकस पर होगा और ये ग्रह इसके चारों ओर चक्कर काटते रहते हैं। तो ये थे आज के 61 क्वेश्चंस। तो ये क्वेश्चंस आपको कैसे लगे हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को शेयर करें एंड लाइक करें और अगर चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching this video.